हेलो फ्रेंड्स, Neelskitchen में आपका स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप कितनी आसानी से घर पर ही तवा भिंडी बना सकते हैं। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 400 ग्राम नरम भिंडी ली है, जिसे कि मैंने अच्छी तरह से धोकर फ़ैन के नीचे रखकर सुखा लिया है। आप इसे किसी सॉफ्ट कपड़े से भी पोंछकर सुखा सकते हैं, इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। अब हम भिंडी को कट करेंगे। इसे कट करने के लिए मैंने इसके ऊपर और नीचे का हिस्सा कट कर लिया है और इसे इस तरह से दो हिस्से में काट लिया है। अगर कोई भिंडी ज़्यादा बड़ी हो तो इसे आप बीच से कट कर लीजिए, फिर दो हिस्से में काट लीजिए। भिंडी को कट करने के बाद हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे, जैसे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और थ्री फोर्थ टी स्पून आमचूर पाउडर। अब हम इसे हाथों से अच्छी तरह से मिला देंगे। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आयरन की कढ़ाई ली है। वैसे तो इसे आयरन के तवे में बनाया जाता है, लेकिन उसके लिए हमें बड़े आयरन का तवा चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर आयरन की कढ़ाई ली है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे नॉनस्टिक पैन पर भी बना सकते हैं। मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और इसमें टू टेबल स्पून ऑयल भी डाल दिया है। यहाँ पर तेल गरम हो चुका है। अब मैं इसमें भिंडी को डाल दूँगी। इसे चम्मच से अच्छी तरह से चला लेंगे। अब मैं इसे चार से पाँच मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करूँगी और हर तीस सेकंड के इंटरवल में इसे हम चम्मच से चलाएँगे। और एक बात का ध्यान रखें, जब भी आप इसे चम्मच से चलाएं, इसे फैला फैला कर ही फ्राई करें ताकि इसमें चिपचिपापन ना हो। तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब भिंडी भी फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसे एक दूसरे प्लेट में निकाल लूँगी। यहाँ पर मैंने कढ़ाई को पानी से धो लिया है और अब मैं इसमें वन टेबलस्पून ऑयल ऐड करूँगी और अब ऑयल के गर्म होने का वेट करेंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें वन टीस्पून राई का दाना और हाफ टी स्पून जीरा डाल दूँगी और इसके क्रैकल होने का वेट करेंगे। जीरा और सरसों यहाँ अच्छी तरह से तड़क चुके हैं। अब मैं इसमें एक बड़ा प्याज स्लाइस किया हुआ डाल दूँगी और पाँच से छः लहसुन फाइन चॉप किए हुए डाल दूँगी और प्याज के लाइट पिंक होने तक हम इसे फ्राई करेंगे और फ्लेम को हमें यहाँ पर हाई पर रखना है। प्याज देखिए लाइट पिंक हो चुका है। अब मैं इसमें भिंडी को डाल दूँगी और इसे चला लूँगी। अब मैं इसमें नमक भी डाल दूँगी और इसे चम्मच की सहायता से अच्छे से मिला लेंगे।
भिंडी में अभी कच्चापन है, इसलिए मैं इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फिर से पकाऊँगी। दो से तीन मिनट के बाद देखिए भिंडी अच्छी तरह से पक चुकी है और मैंने गैस भी स्विच ऑफ़ कर दिया है। इस सब्ज़ी को मैंने आयरन की कढ़ाई में बनाया है, इसलिए बनने के बाद तुरंत मैं इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर दूँगी, वरना आयरन का जो पूरा कालापन है वो सब्ज़ी के स्वाद को ख़राब कर देगा। तो भिंडी tavafry बनकर तैयार है। आप इसे चपाती या फिर दाल चावल के साथ खाइए, आप इसे बहुत इंजॉय करेंगे। Thank you.